हेलो गाइस, आपका फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल ChemBoost में। तो आज हम लेकर के आए हैं स्ट्रक्चर एंड बॉन्डिंग का लेक्चर नंबर थ्री, जिसमें हम बेसिकली Bond Angle पर डिस्कशन करने वाले हैं। तो चलिए लेक्चर को बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं। डियर स्टूडेंट्स, इससे पहले कि हम Bond Angle पर डिस्कशन स्टार्ट करें उससे पहले मैं आपको एडवाइस करना चाहूँगा कि आप स्ट्रक्चर एंड बॉन्डिंग का लेक्चर नंबर वन और टू जरूर देखें, जिसका लिंक मैं आपको आई टैब पर दे दूंगा। इससे क्या होगा, आपको इस लेक्चर में कॉन्सेप्ट को अंडरस्टैंड करने में काफ़ी आसानी रहेगी। तो चलिए सबसे पहले हम देखते हैं कि आखिर हमारे पास Bond Angle क्या होते हैं। देखिए, अगर मैं किसी भी पॉलीएटॉमिक मॉलिक्यूल की बात करूं जिसमें हमारे पास एक से ज़्यादा कोवलेंट बॉन्ड प्रेजेंट हो, बेसिकली हमारे पास जो पॉलीएटॉमिक मॉलिक्यूल्स होते हैं ये वो मॉलिक्यूल्स होते हैं जिनमें हमारे पास दो या दो से ज़्यादा एटम्स प्रेजेंट हो। लिख देते हैं हम टू और मोर एटम्स। हम एग्जाम्पल ले लेते हैं पॉलीएटॉमिक मॉलिक्यूल का, हम एग्जाम्पल लेते हैं वाटर का, H two O. Shape draw कर देते हैं हम वाटर की, hydrogen covalently bonded with oxygen और उसके पास दो लोन पेयर, जिसे हमने हाइब्रिडाइजेशन वाले लेक्चर में काफ़ी डिटेल में डिस्कस किया था इसकी शेप को और ज्योमेट्री को। तो देखिए, हमारे पास एक से ज़्यादा कोवलेंट बॉन्ड्स भी हैं और हमारे पास मोर देन टू एटम्स भी हैं, यानी पॉलीएटॉमिक मॉलिक्यूल है। तो आपको मैं थोड़ा सा डेप्थ में ले जाना चाहूँगा और थोड़ा रिवाइज भी करवाना चाहूँगा। अभी हमने हाइब्रिडाइजेशन वाले लेक्चर में देखा था कि जो हाइब्रिड ऑर्बिटल हैं वो इक्वल होते हैं जितने एटॉमिक ऑर्बिटल हाइब्रिडाइजेशन में पार्टिसिपेट करते हैं। अब एटॉमिक ऑर्बिटल्स हमारे पास ये S orbital, P orbital, D और सोन, सिर्फ एस ऑर्बिटल को छोड़ करके हमारे पास जितने भी एटॉमिक ऑर्बिटल होते हैं वो सभी डायरेक्शनल होते हैं, यानी उनकी कुछ ना कुछ डायरेक्शन होती है। और जितने भी हाइब्रिड ऑर्बिटल होते हैं उनमें सभी की डायरेक्शन होती है, यानी सभी के सभी डायरेक्शनल नेचर के होते हैं। और आपको पता है कि जो हमारे पास कोवलेंट बॉन्ड्स हैं, हमने देखा था हमारे हाइब्रिडाइजेशन वाले लेक्चर में, वो फॉर्म होते हैं by the overlapping of atomic orbitals और हाइब्रिड ऑर्बिटल्स। अब देखिए, कोवलेंट बॉन्ड फॉर्म हो रहे हैं by the overlapping of atomic और हाइब्रिड ऑर्बिटल। अब एटॉमिक और हाइब्रिड ऑर्बिटल का कैसा नेचर बताया अभी हमने, डायरेक्शनल नेचर। तो इसका मतलब कोवलेंट बॉन्ड भी डायरेक्शनल नेचर का होगा कि नहीं, ये समझ आना बहुत इंपॉर्टेंट है। तभी Bond Angle बिल्कुल इजी हो जाने वाला है हमारे लिए कि जो कोवलेंट बॉन्ड है वो डायरेक्शनल है नेचर में।
Directional nature. अब देखिए, जब जो वेरियस एटम्स हैं वो डायरेक्टेड हैं at suitable angle, directed at suitable angle. अब हम डेफिनेशन की तरफ बढ़ रहे हैं। The angle between two adjacent covalent bonds in a polyatomic molecule is called bond angle. और वाटर के केस में 104.5 डिग्री। Bond Angle की डेफिनेशन लिखते हैं, थोड़ी और पिक्चर क्लियर होगी। क्या कहती है डेफिनेशन हमारे पास कि the angle between any two adjacent, any two adjacent covalent bonds, covalent bonds in a polyatomic molecule, in a polyatomic molecule is called bond angle. Hopefully आपको डेफिनेशन क्लियर होगी होगी Bond Angle. अभी हमने पिछले ही लेक्चर में बॉन्ड लेंथ को कवर किया है काफ़ी डिटेल में। हमने वहां देखा था कि बॉन्ड लेंथ को हम कैसे डिटरमाइन करते हैं, या तो हम एक्सरे डायफ्रैक्शन का यूज़ करते हैं और या स्पेक्ट्रोस्कोपिक मेथड्स का। सिमिलर केस यहाँ पर है कि जो Bond Angle है उन्हें हम मेजर कर सकते हैं या तो एक्सरे डायफ्रैक्शन से या स्पेक्ट्रोस्कोपिक मेथड से। Bond angles are measured by X-ray diffraction, या हम इसे स्पेक्ट्रोस्कोपिक मेथड से भी हम इसे डिटरमाइन कर सकते हैं, एंड स्पेक्ट्रोस्कोपिक मेथड्स। अब जैसे कि हमने बॉन्ड लेंथ वाले लेक्चर में देखा था कि हम कभी भी एक्चुअल बॉन्ड लेंथ की बात नहीं करते, इसी तरीके से हम कभी भी एक्चुअल Bond Angle की बात नहीं करते। अगर हम डेप्थ में चलें थोड़ा, जो एटॉमिक लेवल पे अगर हम बात करें, जो एटम्स हैं वो वाइब्रेट करते रहते हैं और वाइब्रेट होने के कारण उनकी कभी भी एक फिक्स पोजीशन नहीं हो पाती, इसलिए हम एक्चुअल Bond Angle की बात ना करके एवरेज Bond Angle की बात करते हैं। तो यही बात हम लिख देते हैं कि जो हमारे पास Bond Angle होता है वो एक्चुअल ना होकर के एवरेज होता है। तो चलिए लिख देते हैं, the bond angle Thus measured are actually average bond angle. और ऐसा क्यों? क्योंकि जो एटम्स हैं वो रेगुलरली वाइब्रेट करते रहते हैं, एवरेज Bond Angle. तो चलिए एक बार हम पूरी स्टोरी को रिकैप कर लेते हैं। हम देख रहे हैं Bond Angle. हमने देखा कि हमारे पास जब भी पॉलीएटॉमिक मॉलिक्यूल में जब एक से ज़्यादा कोवेलेंट बॉन्ड हो, और पॉलीएटॉमिक मॉलिक्यूल्स हमारे पास कौन से मॉलिक्यूल्स होते हैं जिनमें दो या उससे ज़्यादा एटम्स प्रेजेंट हो, तो उनमें जो एडजेसेंट कोवेलेंट बॉन्ड के बीच जो एंगल होता है उसे हम क्या नाम देते हैं dear students? Bond angle. Water के केस में हमारे पास कितना है? 104.5 डिग्री। तो हमने डेफिनेशन देखी कि जो एंगल है between any two adjacent covalent bonds में, उसे हम बोलते हैं Bond Angle. उसके बाद हमने कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को डिस्कस किया कि जो Bond Angle है उसे हम कैसे मेजर कर सकते हैं, या तो एक्सरे डायफ्रैक्शन से या स्पेक्ट्रोस्कोपिक मेथड से। उसके बाद हमने देखा कि कभी हम एक्चुअल बॉन्ड लेंथ या एक्चुअल Bond Angle की बात नहीं करते, हम एवरेज बॉन्ड लेंथ या एवरेज Bond Angle की बात करते हैं। कोई पूछे ऐसा क्यों? क्योंकि जो एटम्स हैं वो अपनी पोजीशन पे रेगुलरली वाइब्रेट करते रहते हैं। तो चलिए आप इसे नोट करें, फिर हम हमारे मेन क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। तो चलिए डियर स्टूडेंट्स, आपके सामने मैंने तीन मॉलिक्यूल्स को लिखा हुआ है, मीथेन, अमोनिया एंड वाटर। अब आपको पता है इनमें जो सेंट्रल एटम है इनकी हाइब्रिडाइजेशन क्या होगी? sp3 हमने फर्स्ट लेक्चर में डिस्कस किया था। और sp3 hybridisation होने पर हमारे पास कैसा स्ट्रक्चर आता है? टेट्राहेड्रल स्ट्रक्चर। और उसमें Bond Angle क्या होता है हमारे पास? 109 डिग्री 28 मिनट। तो मतलब अब सभी में हाइब्रिडाइजेशन sp3 है तो सभी का स्ट्रक्चर कैसा होना चाहिए? टेट्राहेड्रल। और सभी में Bond Angle भी कितना होना चाहिए डियर स्टूडेंट्स? 109 डिग्री एंड 28 मिनट। लेकिन जब हमने एक्सरे डाइफ्रैक्शन और स्पेक्ट्रोस्कोपिक मेथड से हमने इन मॉलिक्यूल्स का Bond Angle फाइंड आउट किया तो हमारे पास Bond Angle का डाटा कुछ इस तरीके से आया। जो मीथेन है इसमें हमारे पास Bond Angle था 109 डिग्री 28 मिनट्स, ठीक है जी। लेकिन जो अमोनिया था इनमें जो हमारे पास Bond Angle आया वो आया 107 डिग्री। और हमारे पास वाटर में हमने बिगनिंग में डिस्कस किया था Bond Angle आया हमारे पास 104.5 डिग्री। ऐसा क्यों हुआ ये जानना हमारे लिए इम्पोर्टेंट है। देखिए मैं आपको थोड़ा सा पिछला रिकैप करवाना चाहूँगा डियर स्टूडेंट्स। आपने ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में वेस्पर थ्योरी देखी थी, वो क्या कहती है हमें कि जो lone pair lone pair repulsion है, इसे थोड़ा इधर लिख देते हैं हम, कि जो lone pair लोन पेयर रिपल्शन है वो ज़्यादा होती है lone pair bond pair repulsion के, lone pair bond pair repulsion के, और lone pair bond pair repulsion further ज़्यादा होती है bond pair bond pair repulsion के, बॉन्ड पेयर बॉन्ड पेयर। बस इस ऑब्जर्वेशन को आप याद रखें, आपको डाटा क्लियर हो जाएगा। चलिए अब हम मीथेन के मॉलिक्यूल को थोड़ा एनालाइज करते हैं। हमारे पास मीथेन के मॉलिक्यूल में कितने बॉन्ड पेयर और लोन पेयर हैं? देखिए हमारे पास जीरो लोन पेयर हैं, हमारे पास फोर बॉन्ड पेयर हैं, फोर बॉन्ड पेयर्स। और आपको वैसे तो पता होगा लेकिन मैं बता दूं, जो ये है ये है हमारे पास वेज रिप्रेजेंटेशन और इसे हम बोलते हैं डैश रिप्रेजेंटेशन। अब क्या होती है वेज और क्या होती है डैश, आइए उसे देखते हैं। आपको पता होगा लेकिन मैं बता देता हूँ। वेज बेसिकली रिप्रेजेंटेशन करता है एटम की टुवर्ड्स द ऑब्जर्वर, यानी देखिए जैसे मैं आपको बता रहा हूँ कि आपकी तरफ आ रहा है, वेज बता रहा है टुवर्ड्स द ऑब्जर्वर, और जो डैश है ये बता रहा है अवे फ्रॉम द ऑब्जर्वर, यानी ब्लैक बोर्ड से पिछली साइड। होपफुली आपको समझ आया होगा। इसी तरीके से यहाँ पर है। तो चलिए फोर बॉन्ड पेयर हैं और हमारे पास शेप कैसी है इसकी, टेट्राहेड्रल। और यहाँ पर देखिए हमारे पास कितने बॉन्ड पेयर हैं, तीन बॉन्ड पेयर हैं जी, तीन बॉन्ड पेयर्स। और लोन पेयर है कोई जी, हमारे पास एक लोन पेयर है। वाटर में आइए, हमारे पास कितने बॉन्ड पेयर्स हैं डियर स्टूडेंट्स, जल्दी बोलिए, टू बॉन्ड पेयर्स। और अगर हम बात करें लोन पेयर्स की तो कितने लोन पेयर्स हैं, टू लोन पेयर्स। अब निकल करके आएगी कमाल की बात। हमने कहा lone pair lone pair repulsion ज़्यादा है lone pair bond pair repulsion से, और वो फर्दर ज़्यादा है bond pair bond pair repulsion से। देखिए हमारे पास यहाँ पर सिर्फ बॉन्ड पेयर प्रेजेंट हैं और वो भी फोर, यानी यहाँ पर कौन सी रिपल्शन हो रही है, सिर्फ bond pair bond pair repulsion. लेकिन जैसे ही अमोनिया के मॉलिक्यूल में हम एंटर करते हैं हमारे पास एक लोन पेयर आ जाता है, बॉन्ड पेयर के साथ साथ bond pair lone pair repulsion भी होती है। अब ये लोन पेयर इस बॉन्ड पेयर को रिपेल करेगा और ये कुछ इस तरीके से आ जाएगी और हमारे पास Bond Angle डिक्रीज हो जाएगा 109 डिग्री टू एट मिनट से 107 डिग्री। अब हम जब वाटर के मॉलिक्यूल में एंटर करते हैं तो हमारे पास यहाँ पर बॉन्ड पेयर बॉन्ड पेयर भी है, बॉन्ड पेयर लोन पेयर भी है और लोन पेयर लोन पेयर भी है। देखिए तीनों टाइप की रिपल्शन आ गई, इस वजह से इसमें ज़्यादा रिपल्शन होगी और Bond Angle बहुत ज़्यादा डेविएट होंगे, इसलिए जो हमारे पास ऑर्डर है वो कुछ इस तरीके से है। अब समझ आ गया कि आखिर ऐसा क्यों हुआ। होपफुली थोड़ा दिमाग खुला होगा, मजा आया होगा कॉन्सेप्ट देखकर आपको।
एक बार हम पूरी स्टोरी को रिकैप कर लेते हैं। हमने देखा कि भाई जब सबकी हाइब्रिडाइजेशन sp3 है तो सभी का टेट्राहेड्रल स्ट्रक्चर होना चाहिए। तो हमने जब एक्सरे स्पेक्ट्रोस्कोपिक से इनके Bond angles को फाइंड आउट किया तो हमारे पास कुछ इस तरीके से आया। अब हमने देखा भाई डिक्रीज क्यों हो रहा है, हमने देखा कि वेस्पर थ्योरी के according lone pair lone pair repulsion ज़्यादा होती है lone pair bond pair repulsion से, और ये फर्दर ज़्यादा होती है bond pair bond pair repulsion से। यहाँ पर हमारे पास सिर्फ एक टाइप की रिपल्शन है और वो है बॉन्ड पेयर बॉन्ड पेयर, लेकिन यहाँ पर एक और हेड हो जा रही है lone pair bond pair repulsion भी। देखिए लोन पेयर बॉन्ड पेयर, लेकिन यहाँ पर तीनों रिपल्शन प्ले हो रही हैं, बॉन्ड पेयर बॉन्ड पेयर भी, लोन पेयर बॉन्ड पेयर भी और लोन पेयर लोन पेयर भी, इसीलिए इसमें सबसे कम Bond Angle है। होपफुली आपको ये समझ आया होगा। और देखिए यहाँ पर अगर हम शेप डिस्कस करें अमोनिया की क्या होगी, शेप में हम क्या करते हैं मैंने बताया हुआ आपको, लोन पेयर को काउंट नहीं करते। तो देखिए पिरामिड बना हुआ है, इसलिए हम इसे बोलते हैं और पिरामिडल शेप। और वाटर में हमने क्या डिस्कस की थी, वेरी नाइस, बेंट शेप या वी शेप, बेंट शेप, और इसे हम वी शेप भी बोल देते हैं। वो कैसे, देखिए हम लोन पेयर्स को काउंट नहीं करते शेप में, हमने छोड़ा वी शेप आ गया। तो आज के लेक्चर में बस इतना ही। होपफुली आपको लेक्चर काफ़ी पसंद आ रहे होंगे। आप अपनी फीडबैक हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर दें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक पढ़ते रहें। Wish you all the very best.